Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। हम कर रहे हैं Seating Arrangements और आज इसका सेकंड लेक्चर है। यहां पर जितने भी स्टूडेंट्स आप लोग यहां पर नए हैं, ये मेरे बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन है जिसको आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा शेड्यूल है। तो दिसंबर 23 के स्टूडेंट्स के लिए रोज सुबह 10 बजे यहां पर क्लास होती है और unacademy प्लस के एकाग्रता बैच में थर्सडेज, फ्राइडेज और सैटरडेज को सुबह सवा दस बजे मेरी क्लास होती है। तो अभी आप लोगों ने ये वाला सेशन देखना शुरू किया है, 15 मिनट के अंदर अंदर मेरी unacademy प्लस पर क्लास स्टार्ट हो जाएगी। And if you want you can join that for absolutely free of cost. Yes, you heard me right, आप इसको फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे जिससे आप अपना ca foundation का सब्सक्रिप्शन 7 दिनों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एक्टिवेट कर सकते हो। तो unacademy में चल रहा है लर्निंग फेस्टिवल, जहां पर आप को 7 दिनों के लिए ca foundation का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आपको बस उस लिंक पर क्लिक करना है, अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसको एक्टिवेट फ्री ट्रायल पर क्लिक कर देना है एंड you are done. आपको कोई क्रेडिट कार्ड डिटेल्स डालने की जरूरत नहीं है, आपको कोई पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपना मोबाइल नंबर डालना है और 7 दिनों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आप उसको एक्सेस कर सकते हो, राइट। तो आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले हफ्ते हम लोगों ने डायरेक्शन सेंस टेस्ट किया था और 3 क्लासेस जो प्लस पर हुई थी वो 3 साइमल्टेनियसली यूट्यूब पर स्ट्रीम हुई थी, राइट। और हम लोगों ने तीसरी ही क्लास में काफी सारे एडिशनल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी शुरू कर दी थी। तो वही एडिशनल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम लोग आज भी प्लस में करेंगे, तो आप लोग उसको एक्सेस कर सकते हो। पिछली वाली 3 क्लासेस तो आप लोगों ने यहां पर यूट्यूब पर साइमल्टेनियसली देख ली थी, लेकिन जो आज वाली क्लास होगी वो आप यूट्यूब पर साइमल्टेनियसली नहीं देख पाओगे, लेकिन फिर भी आप उसको एक्सेस कर सकते हो अगर आप unacademy का फ्री ट्रायल एक्टिवेट कर लेते हो। तो I repeat, free trial activate करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जाना होगा और वहीं पर आपको ca foundation का फ्री ट्रायल एक्टिवेट करने का लिंक मिल जाएगा। वहां पर मेरा कोड ऑलरेडी पड़ा हुआ होगा, आपको सिर्फ अपना फोन नंबर डालकर उसको एक्टिवेट फ्री ट्रायल पर करना है and you will be done, right. बाकी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वर्चुअल लाइब्रेरी का लिंक मिल जाएगा, जहां पर सभी चैप्टर्स के डिटेल्ड सेशंस आप लोगों को मिल जाएंगे, तो आप लोग वहां से देख सकते हो। Let's get started with today's session. Seating arrangements में मैंने आप लोगों को एक चीज कल समझाई थी कि जब भी मैं इस तरह से किसी को भी बैठाऊंगा तो उनका फेस हमेशा ऊपर की तरफ होगा, ये उनका राइट होगा और ये उनका लेफ्ट होगा। और इसी बेसिस पर कल हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस किए और आज भी इसी बेसिस पर हम लोग क्वेश्चंस को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो this is done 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 and आ जाओ। अच्छा, तो 5 वाले जितने भी क्वेश्चंस थे वो हम लोगों ने कल निपटा लिए, ठीक है। 5 लोगों वाले जितने भी क्वेश्चंस थे वो हम लोगों ने कल निपटा लिए और आज से will be starting with the questions जिसमें 6 लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम लोगों को ऐसा सोचने में लगता है कि यार 4 लोगों को अरेंज कराना ज्यादा आसान है, 5 लोगों को थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, 6 लोगों को उससे ज्यादा डिफिकल्ट होगा, 7 8 9 10 उससे ज्यादा डिफिकल्ट होगा, बट ऐसा होता नहीं है। बहुत ही आसान क्वेश्चंस होते हैं और बहुत ही आसानी से आप क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ के इन लोगों को अरेंज करा सकते हो, ठीक है। Let's see.
Six children A, B, C, D, E and F are standing in a row. B is between F and D. Now, क्या ये कोई डेफिनेट इंफॉर्मेशन मिली? नहीं। क्यों नहीं मिली? क्योंकि B यहां ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, दो ही केसेस हो सकते हैं, तो अभी जाने दो इसको। फिर E is between A and C, E is between A and C, still there is no definite information. अच्छा, A does not stand next to either F or D, still there is no definite information. C does not stand next to D, still there is no definite information. Not not वाला क्यों बता रहे हो हमें? कोई एक ये चीज बता दो ना कि कौन किसके साथ खड़ा है, कौन किसके लेफ्ट में खड़ा है, कौन किसके राइट में खड़ा है, कौन लेफ्ट हैंड पे है, कौन लेफ्ट हैंड से किस पोजीशन पर है, तो हम लोगों को सॉल्व करने में आसानी होगी। लेकिन नहीं, इसने इसको बताना ही नहीं है, इसको मानना ही नहीं है, ठीक है। F is between which of the following pairs of children, ये आईजी सर बोलते हैं ना, वैसे इनको मानना ही नहीं है, इनको बताना ही नहीं है, तो ये आईजी सर बोलते हैं, ठीक है। ऑलराइट, मोहम्मद मोहसिन कह रहे हैं I hope I am not too late. ना ना मोहम्मद मोहसिन, आप अभी अभी आए हैं और अभी अभी ये वाला पहला क्वेश्चन हम लोग आज कर रहे हैं, ठीक है। ऑलराइट, तो अब देखो इस पूरे क्वेश्चन में, और फिर लास्ट लाइन आ गई F is between which of the following pairs of children. तो इस पूरे क्वेश्चन में आपको कोई भी डेफिनेट इंफॉर्मेशन नहीं दी हुई है, राइट। सो अब आपके पास ऑप्शन क्या बचता है? कोई ऑप्शन नहीं है, आपको अज्यूम, आपको अज्यूम ही करना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यहां पर बता रहा हूं, सबसे पहली line B is between F and D, बहुत ध्यान से देखना मैं कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूं। B is between F and D, तो मैंने कहा B जो है वो F और D के बीच में है, B जो है वो F और D के बीच में है। अब आपने कहा कि सर ऐसा भी तो हो सकता है कि B जो है वो D और F के बीच में हो सकता है। मैंने कहा बिल्कुल हो सकता है। तो B could be between F and D, B could be between D and F as well, ठीक है, क्योंकि यहां पर भी F और D के बीच में आ रहा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई बात नहीं, आप बनाइए केसेस, केसेस बनाते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मजा ही आएगा। उसके बाद आगे लिखा है E is between A and C, E is between A and C। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, तो FBD को इधर रखो, E is between A and C, ठीक है। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर ये ऐसे भी तो हो सकता है कि F B D इधर आ गए और A E C इधर आ गए। मैं कह रहा हूं बिल्कुल हो सकता है, या अभी जाने दो इसको। आपके दिमाग में जितने केसेस आ रहे हैं ना वो सारे के सारे मैं बनाने वाला हूं, ठीक है। देखो आपके दिमाग में ये भी आया कि सर एफ बी डी ऐसे रहने दो और ए ई सी की जगह सी ई ए कर दो। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपके दिमाग में आया सर एफ बी डी के लेफ्ट में ही क्यों, एफ बी डी के राइट में भी तो हो सकता है। मैंने कहा बिल्कुल ठीक, तो F B D A E C और F B D C E A.
कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आई होप आपको बात समझ में आ रही है। B is between F and D, cool, right. इसके दो केसेस बन सकते थे, B is between F and D, ये मैंने बना दिया। अब A E is between A and C, E जो है वो ए और सी के बीच में है, इसके कितने केसेस बन सकते हैं? अगर एफ बी डी है तो E is between A and C ऐसे आ सकता है, ठीक है। Keeping F B D on the right, E is between A and C ऐसे आ सकता है, ठीक है। एफ बी डी को लेफ्ट में डाल सकते हैं, E is between A and C ऐसे भी आ सकता है, और E is between C and A ऐसे भी आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। लेकिन क्या बात यहां पर आकर खत्म हो जाती है? नहीं, बात यहां पर आकर खत्म नहीं होती है। क्यों नहीं खत्म होती है? क्योंकि ये भी तो बचा है आपके पास, ठीक है जी, कोई बात नहीं। यहां पर मैं एक काम करता हूं, ये डीबीएफ है ना, इसको मैं याद रखता हूं डीबीएफ। अब देखो D B F A E C, sir ऐसे भी तो हो सकता है D B F C E A, बिल्कुल हो सकता है। सर ऐसे भी तो हो सकता है A E C D B F, बिल्कुल हो सकता है। सर ऐसे भी तो हो सकता है C E A D B F, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। ये आठ केसेस बने, इन आठ केसेस के अलावा और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। यहां पर भी क्या था, B is between F and D, ये हो गया। तो पहले इनको लेफ्ट में रखा और राइट में ए ई सी, लेफ्ट में रखा सी ई ए, इनको राइट में कर दिया ए ई सी लेफ्ट में, इनको राइट में रहने दिया सी ई ए लेफ्ट में, ठीक है। ऑलराइट, बहुत बढ़िया। अब आगे देखते हैं, we are done with B is between F and D, E is between A and C. अब आगे देखो, A does not stand next to either F और डी। ए जो है उसकी ना तो एफ से पटती है ना तो डी से पटती है। इस वाले में is A standing between F और D, either standing besides either F और डी? नो। तो ये हमारा अभी तक फिलहाल सही चल रहा है, इसमें कोई वायलेशन नहीं है। इसमें देखो ए जो है वो एफ के बगल में खड़ा है, नहीं चल पाएगा क्योंकि यहां लिखा है A does not stand next to either F और डी। इसमें देखो ए जो है वो डी के बगल में खड़ा है, नहीं चल पाएगा। इसमें देखो ये चल जाएगा आराम से, ठीक है, क्योंकि A is neither standing next to F nor standing next to D, ठीक। इस वाले में देखो A standing next to F ना चल पाएगी, यहां पर ये चल जाएगी क्योंकि A is not standing either next to F और नेक्स्ट टू डी। ये भी चल जाएगा क्योंकि ए जो है ना तो डी के बगल में खड़ा है ना तो एफ के बगल में खड़ा है। ये नहीं चल पाएगा क्योंकि ए डी के बगल में खड़ा है। ऑलराइट, उसके बाद C does not stand next to D, C जो है वो डी के बगल में नहीं खड़ा है, तो यहां पर सी डी के बगल में नहीं खड़ा है, चल जाएगा। ये तो वैसे ही कट गया। इसमें देखो यहां पर सी डी के बगल में खड़ा है, कट जाएगा, ठीक है। फिर ये वाला देखो सी डी के बगल में नहीं खड़ा है, चल जाएगा। यहां सी डी के बगल में खड़ा है, कट जाएगा। तो अब हमारे पास कुल मिला के दो केसेस समझ में आते हैं, एक तो ये और दूसरा ये।
ठीक है, अब हमारे पास दो केसेस बन के आते हैं। अब देख लो, F is between which of the following pairs of children. तो यहां पर F को अगर देखा जाए तो ये B और C के बीच में है, और यहां पर भी अगर F को देखा जाए तो ये B और C के बीच में है। तो F is between B and C. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन निष्ठे निष्ठे निष्ठेन बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन। कम ऑन, आई होप आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ चुका है, because earlier what I used to do was, earlier मैं एक ही डायग्राम से बना देता था तो बहुत सारा आता था, सर अगर ऐसा किया तो क्या होगा, अगर इसको ऐसे करेंगे तो क्या होगा, सर ऐसे भी तो कर सकते हैं, सर ऐसे भी तो कर सकते हैं। तो फिर मैंने उसके बाद से सारे अगर मगर को इधर डालना शुरू कर दिया। मैंने कहा अरे देखो यार, इसके अलावा कोई और केस बना के तो देखो, बना ही नहीं सकते। ठीक है जी, आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। हाँ जी, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बहुत मजेदार। चलो moving on to the next question. ये रहा आपके सामने। In a gathering 7 members, अच्छा अब 7 लोग आ गए आपके पास, ठीक है। In a gathering 7 members are sitting in a row, C is sitting left to B. अरे ये तो बड़ा सिंपल हो गया, देखो C जो है वो B के लेफ्ट में बैठा है, तो अगर ये B है तो यहां पर C होगा, C sitting left to B but on the right to D, तो C जो है वो D के राइट में बैठा है, D भाई साहब इधर आ जाएंगे। A sitting right to B, A जो है वो B के राइट में बैठा है, बड़ी अच्छी बात है। F is sitting right to E, F जो है वो E के राइट में बैठा है। क्या हमारे डायग्राम में E दिखाई दे रहा है? क्या हमारे डायग्राम में F दिखाई दे रहा है? तो क्या मैं F is sitting right to E से कुछ भी बना सकता हूं? लेकिन लेफ्ट टू D, तो F is sitting left to D, तो ये रहा D, इसके लेफ्ट में बैठा है F, और यहां पर लिखा है F is sitting right to E, तो यहां पर आ जाएगा आपका E। H is sitting left to E, H is sitting left to E. Find the person sitting in the middle, हो गया। ठीक है, तो अब ये 7 लोग थे, लेकिन वाज इट डिफिकल्ट? तो इसलिए डरने का नहीं है कि 4 लोग हैं, 5 लोग हैं, अरे 10-10 लोग आ गए, अरे 12-12 लोग आ गए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत आराम आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी D. Option B is the answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे। Come on, come on everyone, yo एक बार फिर से देखते हैं। C is sitting, C is sitting left to B, तो अगर B यहां पर बैठा है तो इसके लेफ्ट में बैठा होगा C, but on the right to D, तो C जो है वो D के राइट में बैठा है। A is sitting right to B, A is sitting right to B, uh, F is sitting right to E but left to D, तो F is sitting left to D, right to E, and H is sitting left to E, H is sitting left to E. बीच में कौन है? बीच में ऑप्शन B। <clears throat> ठीक है, 20 भी आ सकते हैं क्या ब्रो एग्जाम में? ये क्या हुआ आरजू, कैसी बात कर रही हो? डीजे निष्ठेन, क्या बात है, लूसीफर द मॉर्निंग स्टार। अच्छा 20, ओके 20 पीपल, नहीं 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 सिस, नहीं आरजू नहीं, ऐसे थोड़ी, 10 से ऊपर नहीं आएगा, 10 से ऊपर नहीं आएगा, ठीक है, डोंट वरी, 10 से ऊपर वाला नहीं आएगा। C S Sojal Pawar good morning. Hiren नहीं आरजू इतना लंबा नहीं आएगा। अच्छा जानवी जाधव निष्ठेन, आरजू चौहान डी एंड आयुष अग्रवाल कह रहे हैं निष्ठेन, आरती खत्री कह रही है निशु भैया गुड मॉर्निंग, राशि गुप्ता कह रही है निष्ठेन निष्ठेन, very nice. Moving on to the next question, ये रहा आपके सामने आपके स्क्रीन पर। अब देखो इसको, A group of 7 singers facing the audience are standing in the line on the stage as follows. 7 लोग हैं ऑडियंस को, 7 सिंगर्स हैं। आ, तो ये 7 सिंगर्स हैं जो कि ऑडियंस को फेस करके खड़े हुए हैं। अब देखो, चाहे ऑडियंस को फेस करके खड़े हो, चाहे स्वर्ग फेस करके खड़े हो, चाहे नर्क फेस करके खड़े हो, चाहे आकाश फेस करके खड़े हो, चाहे पाताल फेस करके खड़े हो, हमें फेस कहां मानना है? हमें हमेशा फेस इधर मानना है। तो क्या ये ऑडियंस फेसिंग से कोई फर्क पड़ता है? बेल फर्क नहीं पड़ता, तो इसको जाने दें, आगे चलें। D is to the right of C, अच्छा D is to the right of C, तो D जो है वो C के राइट में है, अगर ये C है तो ये उसके राइट में D, D is to the right of C, alright. F is standing beside G, लेकिन G कहां है? G नहीं है। F कहां जाएगा? पता नहीं कहां जाएगा। B is to the immediate left of F, अरे F ही नहीं है तो B को कहां से उसके इमीडिएट लेफ्ट में बैठा दे, कोई बात नहीं। E is to the immediate left of A, E जो है वो A के इमीडिएट लेफ्ट में है, न तो यहां पर E है न तो यहां पर A है, कैसे इसको बैठाएं? नहीं बैठा पाएंगे। C and B have one person between E and F. Now obviously common sense समझ में आ रहा है कि ये between E and F नहीं होगा, ये between them होगा, ठीक है। C and B have one person between them, C and B have one person between them. अब देखो, अब यहां पर आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं। अब यहां पर आपके पास क्या दो ऑप्शंस आते हैं कि या तो आप एक स्पेस यहां छोड़ के यहां पर बी कर दो, जिससे सी और बी के बीच में एक आदमी आ जाए, ठीक है। आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं, या तो आप सी के लेफ्ट में एक प्लेस, एक प्लेस खाली छोड़ दो और यहां पर बी लिख दो, जिससे सी और बी के बीच में एक प्लेस खाली हो जाए, वहां पर एक आदमी की जगह आ जाए, या फिर, या फिर आप चुपचाप ऐसे बी को बैठा दो, क्योंकि अगर आपने ऐसे बी को बैठा दिया तो इससे होगा क्या, C and B have one person between them, at least हमारे पास कुछ तो आएगा, एटलीस्ट हमारे पास कुछ तो आएगा। तो अब अगर अजम्पशन भी हम लोगों को लेना है तो हम जब भी कोई अजम्पशन भी लेंगे तो चीजों को कॉम्प्लिकेटेड करने के लिए, चीजों को और कॉम्प्लिकेट करने के लिए लेंगे या चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए लेंगे?
सिंप्लीफाई करने के लिए लेंगे। तो अजम्पशन में आप ये बिल्कुल ले सकते थे कि भाई साहब C and B have one person between them, तो यहाँ पर एक खाली स्पेस छोड़ दो, यहाँ पर बी को बैठा दो, C and B would have one person between them. अब सोचते रहो इसमें क्या आएगा। नेक्स्ट लाइन क्या है, A and D have one person between them, ठीक है। अब कॉमन सेंस तो ये कहती है कि अच्छा डी ए है, सी ए है, तो यहाँ पर ए बैठा दो। लेकिन अब यहाँ पर कई सारे लोग ये भी सोचेंगे कि अरे यार क्यों इतना सिंपल कैसे बना दें हम, हम तो यहाँ पर एक स्पेस छोड़ेंगे और यहाँ पर ए को बैठा देंगे, ठीक है। तो वो अब आपकी मर्जी है, right. But I am not going to do that, I am going to keep things simple. मैं इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करूँगा कि अब जबरदस्ती मैंने इधर उधर कर दिया, तो मैं इसको सिंपल तरीके से करूँगा, ठीक है। क्या सिंपल तरीके से करूँगा, सबसे पहले D is to the right of C, C D, उसके बाद यहाँ पर आके पता चलता है C and B have one person between them, C and B have one person between them, तो मैं यहाँ पर बी को बैठा दूँगा जिससे सी और बी के बीच में एक बंदा आ जाए, ठीक है। Also A and D have one person between them, तो यहाँ पर मैं ए को बैठा दूँगा जिससे ए और डी के बीच में एक बंदा आ जाए, ठीक है। C and B have one person between them, A and D have one person between them, ये हो गया। अब मैं आगे देखूँगा, देखो D standing next right to C, done. F is standing beside G, अभी भी जी नहीं आया है। B is to the immediate left of F, B is to the immediate left of F, तो यहाँ पर एफ आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर एफ आ जाएगा जिससे बी जो है वो एफ के इमीडिएट लेफ्ट में हो गया। और यहाँ लिखा है F is standing beside G, मतलब यहाँ पर कहीं पर जी आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि एफ जो है वो तो जी के बराबर में खड़ा है। अच्छा, E is to the immediate left of A, E जो है वो ए के इमीडिएट लेफ्ट में है, ई जो है वो ए के इमीडिएट लेफ्ट में है। तो यहाँ पर आपका प्रूव हो गया कि अगर आपने वो दूसरा कॉम्प्लिकेटेड वाला अजम्पशन लिया होता तो गलत हो जाता आपका आंसर, ठीक है। अगर कॉम्प्लिकेटेड वाला अजम्पशन लिया होता तो आपका आंसर गलत हो जाता। कैसे? आप करते हैं सी डी ये और बी ये और ए, ऐसे करते। अच्छा नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता, ठीक है, कोई बात नहीं। तो आपका क्या आता है, चलो कॉम्प्लिकेटेड वाला भी मैं आप लोगों को करवाने की कोशिश करूँगा, देखते हैं कॉम्प्लिकेटेड वाले से कितना आसान हो पाता है, कितना कॉम्प्लिकेटेड हो पाता है, ठीक है। अभी फिलहाल हम लोग ये सिंपल वाला अजम्पशन करते हैं, उसके बाद कॉम्प्लिकेटेड वाला अजम्पशन भी एक बार देख लेंगे, ठीक। तो E A C D B F G कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात, हो तो गए सात, सात हो गए। ग्रुप ऑफ सेवन सिंगर्स है, सात हो गए। Standing on the line of the stage as follows, who is second from the extreme right. Extreme right से दूसरा कौन है? एक्सट्रीम राइट से दूसरा एफ है। Option B is the answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे। ठीक है, एक काम करते हैं, वो कॉम्प्लिकेटेड वाला भी एक बार ट्राई करके देख लेते हैं क्या जा रहा है, ठीक है। तो ये रहा सी, ये रहा डी, इधर बी और इधर ए, ठीक है। अच्छा, अब D is standing right to C, done. F is standing beside G, पता नहीं। B is to the immediate left of F, B is to the immediate left of F, तो यहाँ पर F आ जाएगा। E is to the immediate left of A, E is to the immediate left of A, E is to the immediate left of A, ये आ जाएगा।
F is standing beside G, ये गड़बड़ा आ गया। अगर F को यहां पर डाल दिया B is to the immediate left of F, तो ये जो F is standing beside G है ये गड़बड़ा जाएगा आपका, क्योंकि फिर F के बगल बगल में B और C आ जाएंगे, F के बगल बगल में कहीं पर भी आप G को नहीं रख पाओगे, तो ये आपका गड़बड़ा जाएगा। ठीक है, चाहते तो आप ऐसे भी कर सकते थे। ठीक, ऑलराइट, <clears throat> क्या हो रहा है यहां पर? अरे वाह, क्या मस्त समझ में आ रहा है बाबा निष्ठेन, वेरी नाइस। आरजू, जानवी, निष्ठेन, हिरेन जी sir. Alright, next question, question number 24, same question है। If we start counting from the left on which number is B? अगर हम लोग लेफ्ट से काउंट करना शुरू करें तो बी कौन से नंबर पे है? 1 2 3 4 5, बी जो है वो आपका फिफ्थ नंबर पे है। तो option D is your answer. I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन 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 बोलो निष्ठेन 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 बोलो निष्ठेन निष्ठेन निष्ठेन। Thank you so much Darshan. Lucifer the Morning Star कह रहे हैं experiment failed. Yes, you are absolutely right. The experiment is absolutely failed, but no problem. We're gonna be, we're gonna continue. ठीक है, फिफ्थ आ गया, वेरी नाइस। नितेश, गंगा सागर, शैली, बहुत बढ़िया। गुड मॉर्निंग गेमर प्रोग्रामर, क्या बात है गेमर प्रोग्रामर। दर्शन, निशु भैया साथ तो डराने की क्या बात। अच्छा, निशु भैया साथ तो डरने की क्या बात, वाह nice, thank you so much Darshan भाई। Moving on to the next question, ये रहा आपके सामने। Now they are sitting in a row facing north. मैंने क्या बताया था, चाहे नॉर्थ फेसिंग हो, ईस्ट फेसिंग हो, वेस्ट फेसिंग हो, साउथ फेसिंग हो, हम हमेशा फेस कहां मानेंगे? हम हमेशा फेस यहां मानेंगे, राइट? ऑलराइट, तो देखो P is fourth to the right of T, P is fourth to the right of T. अब इस बात को समझना कि फोर्थ टू द राइट कैसे मेजर किया जाता है, ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं, इस बात को समझना कि fourth to the right measure कैसे किया जाता है। How do you count fourth to the right of a particular person. जैसे यहां पर लिखा हुआ है P is fourth to the right of T, right? So what you gonna do is you gonna make T over here, आप यहां पर T को बिठाओगे and this will be first to the right of T, this will be second to the right of T, this will be third to the right of T and fourth to the right of T में P बैठा है, तो आप यहां पर P को बैठा दोगे। कई सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं और वो सोचते हैं कि T के राइट साइड में चार बंदे छोड़ के P बैठा है, इसका मतलब वो बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। इसका मतलब होता है T से चौथे नंबर पे P बैठा है, T से चौथे नंबर पे P बैठा है। तो कई सारे लोग इसका एक और मतलब निकालते हैं कि अच्छा ठीक है, तो T one two three four यहां पर P को बैठा दो। नहीं भाई नहीं, fourth to the right of P, बहुत ही सिंपल अंडरस्टैंडिंग है इसका, बहुत ही सिंपल मतलब है। कई सारे लोग इसके दो अलग अलग मतलब समझते हैं, ठीक है। Fourth to the right of P का मतलब कई सारे लोग सोचते हैं T और P के बीच में चार बंदे बैठे हैं, T से दाएं हाथ में चार बंदे छोड़ के P को बैठा दो, नहीं, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। कई सारे लोग ये भी सोचते हैं कि P जो है वो चौथे नंबर पे है, मतलब T पहले नंबर पे है, ठीक है, तो T is 1 2 3 4, यहां पर P को बैठा देंगे।
ऐसा भी नहीं होगा, ठीक है। T, P is fourth to the right of T का मतलब ये T का फर्स्ट राइट है, ये T का सेकंड राइट है, ये T का थर्ड राइट है, ये T का फोर्थ राइट है। तभी मैं आप लोगों से कह रहा था कि ध्यान से समझना कि, अ, fourth to the right of P की काउंटिंग कैसे करते हैं हम लोग, इस चीज को सीखना, ठीक है। तो आई होप अब आप लोगों को ये वाली चीज समझ में आ गई होगी। ऑलराइट, तो P is fourth to the right of T, W is fourth to the left of S। अभी S हमारे पास है ही नहीं तो कहां से हम, अ, W को बना दें। R and U which are not at the ends are the neighbours of Q and T respectively. मतलब R जो है वो Q का नेबर है और U जो है वो T का नेबर है। R जो है वो Q का नेबर है और T जो है वो U जो है वो T का नेबर है। अच्छा, तो अब देखो Q तो हमारे पास यहां पर है नहीं कि हम R को बैठा पाए, लेकिन हमारे पास T है और हम U को बैठा सकते हैं। लेकिन फिर वही पंगा, U को इधर बैठाएं या U को इधर बैठाएं, U को कहां बैठाएं? तो अभी रुक जाते हैं, अभी रुक जाते हैं, ठीक है। अभी ये वाली लाइन को भी छोड़ देते हैं, लेट्स सी आगे वाली लाइन से कुछ अगर डेफिनेट इंफॉर्मेशन पता चलती है तो अच्छी बात है। एक दो तीन, ठीक, ये हो गया। अच्छा अब देखो, W is next to the left of P। आहा हा, definite information, definite information. W is next to the left of P, तो P के लेफ्ट में W and P is the neighbour of Q। अच्छा अब P is the neighbour of Q, तो W, P के लेफ्ट में तो W आ गया, तो नेबर होने के लिए क्या ही बचा, यही बचा, P, P is the neighbour of Q, ठीक है, P is the neighbour of Q। अब अगर P is the neighbour of Q आ गया तो R is the neighbour of Q, तो R भी आपका यहां पर आएगा। आई होप आपको बात समझ में आ रही है, ठीक है। R and U which are not at the ends are the neighbours of Q and T respectively, right. तो R is the neighbour of Q, तो R जो है वो Q के यहां पर आएगा, लेफ्ट में तो आ नहीं सकता, राइट। लेकिन यहां पर क्या लिखा है, W is fourth to the left of S। अच्छा अगर W is fourth to the left of S, मतलब यहां पर S आएगा। आई होप आपको ये वाली बात समझ में आ रही है। कैसे पता चला यहीं पर S आएगा? S का फर्स्ट लेफ्ट, S का सेकेंड लेफ्ट, S का थर्ड लेफ्ट और S का fourth left. W is fourth to the left of S, ठीक है। तभी मैंने आप लोगों को ये काउंटिंग फ्रॉम द मतलब, uh, फोर्थ टू द राइट और फोर्थ टू द लेफ्ट इस पे बहुत ज्यादा फोकस किया था, जिससे आप लोगों को ये समझ में आया कि कैसे चल रहा है, ठीक है। तो W is fourth to the left of S, मतलब S आपका यहां पर होगा, तभी R is first to the left of S, Q is second to the left of S, P is third to the left of S and W is fourth to the left of S, right. अच्छा अब आगे क्या लिखा हुआ है, ये this is done, P is fourth to the right of T, this is done, W is fourth to the left of, uh, S, this is done, R is the neighbour of Q and U is the neighbour of T, U is the neighbour of T, ठीक है। R is the neighbour of Q done, R is the neighbour of Q done, U is the neighbour of T, लेकिन हमारे पास ये बताया गया है कि U जो है वो एंड पे नहीं है, ना तो R एंड पे है ना तो U एंड पे है। टोटल कितने लोग हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 लोग हैं। यहां कितने लोगों की जगह बन गई? 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 लोगों की जगह बन गई। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि जो U होगा जो कि T का नेबर है, ये U आपका इधर ही आएगा। इस U को मैं इधर नहीं डाल सकता क्योंकि अगर मैंने इस U को इधर डाल दिया तो दो वायलेशंस, पहला वायलेशन ये U जो है वो लेफ्ट है, वो एंड में आ जाएगा, और दूसरा वायलेशन टोटल 9 लोग हो जाएंगे, 8 ही लोग तो हैं, तो इसलिए U मेरा इधर आएगा। बचता क्या है? बचता है V। तो T U V W P Q R S, this is the thing. Who are sitting on the extreme S, uh, extreme ends, तो T और S आपके एक्सट्रीम एंड्स में बैठे हुए हैं, तो चाहे आप उसको T एंड S देखिए, चाहे आप उसको S एंड T देखिए, तो both A and B will be your answer. ठीक है sir, both A and B will be your answer. Of course मैं इस वाले क्वेश्चन को एक बार फिर से बताऊंगा, बट एक बार जरा take a look at this question, इसको पहले समझने की कोशिश करो एंड, uh, फिर मैं इस क्वेश्चन को एक बार फिर से बताता हूं। ठीक है, चलो एक बार फिर से डिस्कस किया जाए। P is fourth to the right of T, तो मैंने क्या किया, मैंने T को इधर बैठा दिया। दिस इज T का first right, second right, third right, fourth right पे P आ गया। P is fourth to the right of T, right, this is done, इसमें और कुछ नहीं करना। W is fourth to the left of S, अभी हम कुछ नहीं कर सकते इसका क्योंकि ना हमारे पास W है ना हमारे पास S है। R and U which are not at the ends, R और U जो है वो कोनो कोनो में नहीं बैठे हैं, और R जो है वो Q का नेबर है और U जो है वो T का नेबर है। अभी हमें नहीं पता, ठीक है, at this point of time we don't know ना कि राइट साइड में ही सारे के सारे 7 लोग आएंगे, ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई लेफ्ट साइड में कुछ लोग आ जाए। इस पॉइंट पर तो हमें नहीं पता। हाँ, पूरा क्वेश्चन बनाने के बाद हमें समझ में आ रहा है कि हाँ यार यहां पर ही यू को अभी बैठा दो ना, क्या फर्क पड़ रहा है, लेकिन अभी हम लोग श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते क्योंकि अभी हमें नहीं पता कि, अ, अभी हम लोगों को नहीं पता कि इसमें लेफ्ट साइड में कुछ आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, तो R and U which are not at the ends are the neighbors of Q and T respectively, we cannot place them right now. ठीक, W is next to the left of P, W जो है वो P के लेफ्ट में है, next to the left of P, and P is the neighbor of Q, P is the neighbor of Q. अब ये बात यहां पर थोड़ी-थोड़ी और कायदे से समझ में आ रही है। This point is also done. अब यहां लिखा है R is the neighbor of Q, ठीक है, अब Q का नेबर एक तो उसके लेफ्ट साइड हो सकता है P, तो यहां पर तो ऑलरेडी P आ गया, या तो Q का नेबर उसके राइट साइड में होगा, Q के लेफ्ट साइड में ऑलरेडी P आ गया तो Q के राइट साइड में R बैठा देंगे हम लोग, Q के राइट साइड में R बैठा देंगे। अभी भी U की पोजीशन हम लोग श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते, राइट। सेकंड पॉइंट में लिखा है W is fourth to the left of S, तो जाहिर सी बात है S यहां पर आएगा, क्यों? अगर एस यहां पर आया तभी तो एस का first left, second left, third left और फोर्थ लेफ्ट, एस के फोर्थ लेफ्ट में डब्ल्यू आएगा। आई होप ये वाली बात आपको एकदम क्लियर हो रही है, ठीक है। W is fourth to the left of S, ये भी एकदम क्लियर हो गया। This is also done. अब हमें समझ में आ गया कि टोटल सात लोग हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, सॉरी टोटल आठ लोग हैं। तो टोटल आठ लोगों की पोजीशंस हमारी फिक्स हो गई, मतलब ये दो पोजीशंस इधर ही होंगी टी और डब्ल्यू के बीच में, ठीक है, ये लेफ्ट में नहीं जाएगा। तो अब हम लोग श्योरिटी के साथ यू को इधर बैठा सकते हैं, ठीक है। R and U which are not at the ends are the neighbors of Q and T respectively. तो R is the neighbor of Q, R is the neighbor of Q and U is the neighbor of T, तो U is the neighbor of T, ये आपका हो गया, ठीक है। So we done with this as well. बचता है हमारे पास P, P इधर आ गया। एक्सट्रीम एंड्स पे कौन लोग बैठे हैं? एक्सट्रीम एंड्स पे T और S दोनों बैठे हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं, अभी भी बता रहा हूं, आगे भी बताता रहूंगा कि always look at all the options before making your final answer, before clicking the uh, correct answer in the quizzes, before circling the correct answer in the OMR sheet. क्योंकि यहां पर कई सारे स्टूडेंट्स टी और एस को मार्क कर देते हैं ऑप्शन ए को, और कई सारे स्टूडेंट्स एस और टी को मार्क कर देते हैं, और बहुत कम मात्रा में ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि बोथ ए एंड बी को मार्क करते हैं। I hope आप लोगों को यह बात समझ में आ रही है, ठीक है। Getting it everyone? Yes, okay. एक छोटा सा मैं पॉज लेके एक चीज को एड्रेस करना चाहता हूं। यहां पर नमन जैन है, नमन जैन पूछ रहे हैं कि मैंने अभी स्कूलिंग हिंदी मीडियम से की है, तो अभी मैं सीए इंग्लिश मीडियम से करूं या हिंदी मीडियम से? नमन जैन, ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं, सच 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 आपको बताऊं तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप हिंदी मीडियम से करें या इंग्लिश मीडियम से। आप अगर एक बार सीए बन जाते हैं तो वो आप सीए बन जाते हैं, कोई आपसे ये नहीं पूछता कि आपने सीए हिंदी मीडियम से किया है या इंग्लिश मीडियम से किया है। तो आप अगर चाहें तो आप हिंदी मीडियम से सीए को कर सकते हैं। लेकिन जब आप सीए बन जाएंगे तो जो भी गवर्नमेंट लॉज निकालती है, जो भी सरकार कानून निकालती है, वो सारे इंग्लिश में होते हैं। जो भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ आपकी बातचीत होती है, कम्युनिकेशन होता है, जो चिट्ठियां लिखी जाती हैं वो सारी इंग्लिश में होती हैं। जो भी बड़े-बड़े लोगों के, बड़ी-बड़ी कंपनीज के जो अकाउंट्स बनते हैं, जो उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट्स और ये सारी चीजें बनती हैं, वो सारी की सारी इंग्लिश में बनती हैं। कहने का मतलब है कि आपको इंग्लिश सीखनी पड़ ही जाएगी अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन रहे हैं तो, क्योंकि ये जितनी भी चीजें हो रही हैं वो सारी की सारी इंग्लिश में हो रही हैं, ठीक है। आप हिंदी मीडियम से पढ़ के चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए, आपको लॉ की बहुत अच्छी जानकारी हो जाएगी, आपको अकाउंट्स की बहुत अच्छी जानकारी हो जाएगी, आप जानकारी के मामले में एकदम ऊपर स्तर पर रहेंगे, उसमें कोई दोराय नहीं है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जब आप चार लोगों के सामने उठेंगे बैठेंगे या आप अपने क्लाइंट को इनकम टैक्स ऑफिसर के सामने रिप्रेजेंट करेंगे या जो भी आपके नए नए लॉज आएंगे तो उनका खुद का इंटरप्रिटेशन आपको खुद से करना होगा। अभी तो क्या होगा कि आपने हिंदी मीडियम में लिया है तो जो भी टीचर्स होंगे वो आपको इंग्लिश के लॉज को हिंदी में कन्वर्ट करके बता देंगे, सिखा देंगे, समझा देंगे। लेकिन आगे चलकर तो टीचर्स आपके साथ नहीं रहेंगे, आगे चलकर तो आपको खुद ही समझना होगा कि अगर आ, कोई फाइनेंस अगर कोई फाइनेंस मिनिस्टर बजट की स्पीच दे रहा है तो वो बजट की स्पीच में क्या क्या कह रहा है, उसके क्या क्या इंप्लीकेशंस होंगे। ठीक है, तो मेरी राय यही रहेगी कि आप इंग्लिश मीडियम से करें। हो सकता है आपको शुरुआत में थोड़ी सी दिक्कत हो, लेकिन ट्रस्ट मी, बड़े भाई की तरह से आपको बता रहा हूं, वो वाली दिक्कत आप ca बनने के बाद भी होगी, क्योंकि आप हिंदी मीडियम से ca तो बन जाओगे, लेकिन उसके बाद फिर काम करने के लिए आपको इंग्लिश सीखनी ही पड़ जाएगी, आपको इंग्लिश में थोड़ी सी फ्लुएंसी लानी पड़ जाएगी। अभी क्या है, अभी आप स्कूल से पास आउट हो, अभी आप बहुत यंग हो, अभी आप मुश्किल से 18-19 साल के हो गए, तो अभी अगर आप पढ़ाई के साथ साथ इंग्लिश को आपने पकड़ना शुरू कर दिया तो आपके लिए आगे चल के बहुत आसानी हो जाएगी। ठीक है, हो सकता है शुरुआत में आपको थोड़ी सी दिक्कतें आए, लेकिन आप थोड़ी मेहनत करोगे, आप थोड़ी प्रैक्टिस करोगे तो धीरे धीरे आप इंग्लिश में अपनी पकड़ अच्छे से बना लोगे और आप इंग्लिश मीडियम से ca कर पाओगे। ठीक है, तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप इंग्लिश मीडियम से करें, बाकी जैसे आपको ठीक लगे आप ऐसे कर सकते हैं। ठीक है, ऑलराइट। <clears throat> ये देखिए सुजल पवार, ये साक्षी कह रही है मेरा भी हिंदी मीडियम से था बट मैं इंग्लिश मीडियम से कर रही हूँ। वेरी गुड सुजल सर, मैंने भी स्कूलिंग हिंदी मीडियम से की बट सी इंग्लिश मीडियम से कर रही हूँ। Very good, thank you Nishu भैया। नमन जैन, अब मोस्ट वेलकम नमन भाई, आई होप आपको मैं कुछ मदद कर पाया। मैं हिंदी मीडियम से पढ़ रहा हूँ, ca इंग्लिश से कर रहा हूँ। हाँ जी, मैंने भी यही डिसीजन लिया, प्रॉब्लम बहुत हो रही है बट क्लियर हो जाएगा थोड़ा थोड़ा। हाँ हो जाएगा यार, हो जाएगा। देखो सीधी सी बात है, आ, मेरे साथ यहाँ पर आ, मैंने आ, मेरी स्कूलिंग तो दिल्ली से हुई थी, डीपीएस नोएडा से हुई थी, और उसके बाद फिर मैं यहाँ पर आ गया था प्रयागराज में, और यहाँ पर मेरी ca foundation की जो कोचिंग हुई थी उसमें मेरे साथ के बहुत सारे लड़के हिंदी मीडियम से पढ़े हुए थे। ठीक है, मेरे साथ के बहुत सारे लड़के हिंदी मीडियम से पढ़े हुए थे, लेकिन पढ़ाई वो लोग इंग्लिश मीडियम में ही कर रहे थे, ca में वो लोग इंग्लिश मीडियम में ही कर रहे थे। तो कभी मैं मदद कर देता था क्योंकि मेरी इंग्लिश ऑब्वियसली उन लोगों से थोड़ी सी बेटर थी क्योंकि मैंने इंग्लिश मीडियम से पढ़ा हुआ था। तो ऐसे आप लोगों के ना दोस्त वगैरह मदद कर देते हैं, तो कभी इंग्लिश में अगर कुछ फंसता था तो मैं उन लोगों की मदद कर देता था, और कभी अगर कॉन्सेप्ट में मैं फंसता था तो इंग्लिश आने से ये थोड़ी हो जाएगा कि कॉन्सेप्ट एकदम समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो अगर इंग्लिश में मैं फंस जाता था तो वो कुछ बता देते थे। तो आ, इसी इसी तरह से चलता है यार। और इंग्लिश से करना आसान भी होता है, इंग्लिश मीडियम से ca करना आसान भी होता है, और आगे चलकर लाइफ में वो बहुत ज्यादा फायदा करता है आपका। ठीक है, चलो एनीवे, नेक्स्ट क्वेश्चन अभी यहां पर हम लोग देखते हैं। युवती कह रही है मेरा तो स्कूल मराठी मीडियम से है, सी इंग्लिश मीडियम से दे रही हूँ, बहुत बढ़िया। सिमरन फारा, मैं भी हिंदी मीडियम से थी और इंग्लिश मीडियम से अच्छे से हो गया, चलिए बहुत अच्छी बात है। बंगाली मीडियम अमीना खत्म, चलो बहुत बढ़िया, चलो सही है, सही है, सही है, सही है। I hope we can put an end to this discussion now and let's move on to the next question. ये रहा A to H are seated in a line facing north, C sits fourth to the left of G. ठीक है, सी जो है वो जी के फोर्थ टू द लेफ्ट में बैठा है, तो अगर ये रहा जी तो this is first left, second left, third left and ये फोर्थ लेफ्ट पे सी बैठा है। ठीक है, C sits fourth to the left of G, D sits second to the right of G, तो ये रहा G, first right, second to the right में डी बैठा है। Only two people sit between D and A, तो डी और ए के बीच में दो ही लोग बैठेंगे, तो जाहिर सी बात है मैं यहां पर ए को बैठा दूंगा, जिससे ए और डी के बीच में दो ही लोग आए। अब आप अपना दिमाग और लगा के बी के राइट साइड में दो स्पेसेस खोल के भी ए को बैठा सकते हो, but I won't do that, right, वो आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो ए और डी के बीच में दो ही लोग आएंगे, तो यहां पर मैंने ए को बैठा दिया। Only two people sit between D and A, B and F are immediate neighbours of each other. ठीक है, तो यहां पर बी, यहां पर एफ। ठीक है सर, इसको एफ और बी भी तो कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे, अभी बी और एफ जाने दो। ठीक है, B and F are immediate neighbours of each other, B is not an immediate neighbour of A. हाँ, तो देखो अगर मैं यहां पर एफ और बी कर देता तो B would have become an immediate neighbour of A. ठीक है, अगर मैं यहां पर एफ और बी कर देता तो यहां पर बी जो है वो ए का इमीडिएट नेबर हो जाता, तो वो तो नहीं चाहिए अपने को, तो ये हमारा अजम्पशन सही हो गया। H is not a neighbour of D, H जो है वो डी के बगल में नहीं बैठा है, तो एच ना तो इधर आएगा ना तो इधर आएगा, एच जाहिर सी बात है आपका इधर आएगा। कौन कौन बचा? ए टू एच ना, A B C D E F G H, ठीक है, यही हो गया। सर ई को राइट साइड में क्यों नहीं डाला? क्योंकि कोई जरूरत ही नहीं थी, एक ही स्पेस खाली थी, एक ही, एक ही लेटर खाली था। ठीक है, तो I think this is a very simple question. Who amongst the following sits exactly, अब ये देखना, ये समझना, who amongst the following sits exactly in the middle of the persons who sit fifth from the left and the person who sits sixth from the right. तो सबसे पहले तो ये आइडेंटिफाई करो कि लेफ्ट साइड से फिफ्थ कौन बैठा है। एक दो तीन चार पांच, लेफ्ट साइड से फिफ्थ पोजीशन पर ए बैठा है, ठीक। राइट साइड से सिक्स्थ पोजीशन पर कौन बैठा है? एक दो तीन चार पांच छह, राइट साइड से सिक्स्थ पोजीशन पर बी बैठा है, राइट साइड से सिक्स्थ पोजीशन पे बी बैठा है। इन दोनों के बीच में कौन बैठा है? इन दोनों के बीच में एफ बैठा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी एफ। I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे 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 निष्ठ निष्ठे बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे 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 निष्ठ निष्ठे, ठीक है ना। ऑलराइट, देखो एक बार फिर से, एक बार फिर से फटाफट से देखते हैं इसको। A to G are seated on a straight line facing north, C sits fourth to the left of G. तो यहां पर अगर G है तो एक दो तीन चार, C sits fourth to the left of G, D sits second to the right of G, एक और यहां पर D। Only two people sit between D and A, A को यहां पर बैठा दिया। B and F are immediate neighbors of each other, B और F को इधर बैठा दिया। B is not an immediate neighbor of A, done. H is not the neighbor of D, तो H आपका इधर आ जाएगा। बचता है E, E आपका इधर आ जाएगा। फिर क्वेश्चन ने पूछा है कि बीच में कौन बैठा है, किसके बीच में? वो उस बंदे के बीच में जो कि लेफ्ट साइड से फिफ्थ पोजीशन पे है और राइट साइड से सिक्स्थ पोजीशन पे है, ठीक है। इन दो बंदों के बीच में कौन बैठा है? लेफ्ट साइड से फिफ्थ कौन होगा? एक दो तीन चार पांच, लेफ्ट साइड से फिफ्थ ए होगा। राइट साइड से सिक्स्थ कौन होगा? एक दो तीन चार पांच छह, राइट साइड से सिक्स्थ ए होगा। इन दोनों के बीच में कौन बैठा है? इन दोनों के बीच में एफ बैठा है। Option D is the answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोला निष्ठे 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 बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे। Moving on to the next question, ये रहा आपके सामने। I hope you guys are enjoying, right? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बड़ा सिंपल चल रहा है ये। यस, जल्दी से बता दो एक बार। सिंपल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपना सिंपल आराम से प्यार से चले जा रहा है, ठीक है ना। Alright, great. Next question, same question है। Who amongst the following sits third to the right of C? तो C से थर्ड राइट पे कौन है? ये रहा C, first right, second right, third right. C के थर्ड टू द राइट पे A बैठा है। Option C is your answer. Third to the right of C, तो first right, second right, third right. Third to the right में कौन बैठा है? A बैठा है। तो option C is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोला निष्ठान निष्ठान निष्ठान। Moving on to the next question, ये रहा आपके सामने। Again, once again the same question. Which of the following represents persons seated at the two extreme ends of the line? तो एकदम कोनों कोनों में कौन बैठा है? H एकदम कोने में बैठा है, D एकदम कोने में बैठा है। तो option D is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे। Moving on to the next question, ये रहा आपके सामने same question. What is the position of H with respect to F? What is the position of H with respect to F? अच्छा, F यहां पर है, H यहां पर है, तो F का first left, second left, third left, तो H is third to the left of F, ठीक है ना। What is the position of H with respect to F? तो H is third to the left of F. Option A is the answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोला निष्ठे निष्ठे निष्ठे। यस, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है कितनी तेजी से इतने सारे क्वेश्चंस निपटते गए निपटते गए निपटते गए। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे एक बार फिर से सेम क्वेश्चन आ गया, सेम क्वेश्चन है। How many persons are seated between A and E? A और ई के बीच में कितना आदमी था? ऑलराइट, लेट्स सी। ए और ई के बीच में एक ही आदमी था, उसका नाम रहा जी, ठीक है। तो ये हो गया वन, नाम तो पूछा भी नहीं है, तो this only one person, this only one person sitting between A and E. Alright, so next question देखते हैं आपके सामने, ये रहा आपके स्क्रीन पर, फटाफट से देखिए।
और ये हिरेन सुथार ने लिखा है निष्ठे निष्ठे इतना सारा, यूट्यूब को लग रहा है ये स्पैम कर रहे हैं। हम यूट्यूब को बता देते हैं कि नहीं ये स्पैम नहीं कर रहा है, सही बंदा है ये। यस सर, बहुत मजा आ रहा है प्रियंका, बहुत शानदार। नेक्स्ट, और यहां पर सभी लोगों ने वन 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 बताना शुरू कर दिया, जी बताना शुरू कर दिया, दैट्स अमेजिंग। नाउ अब देखो, अब बारी आती है इस वाले क्वेश्चन की, और यहां पर मैं आप लोगों का लूंगा 5 से 7 मिनट का समय। और समय क्या लूंगा, समय कुछ ऐसे लूंगा कि मैं ये वाला, ये वाली शीट आपको दिखाना ही नहीं चाहता हूं, बस इतना ध्यान रखना ये है। और अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। I need some volunteers, तो I take Ankit, Sakshi, Hiren, Mukesh, Aniket. Ankit, Sakshi, Hiren, Mukesh, Aniket, ठीक है, सही है ना। मैं कहता हूं, मैं कहता तो हूं कि मुझे वॉलंटियर्स चाहिए, लेकिन जिन लोगों के नाम मैं बोर्ड पे लिखता हूं क्या वो वॉलंटियर करते हैं? मुझे क्या पता, लिख दे तो लिख तो मैं जबरदस्ती देता हूं। जिनके नाम मुझे दिख जाते हैं उनके नाम मैं लिख देता हूं, जिनके नाम मुझे दिख जाते हैं उनके नाम यहां लिख जाते हैं। वाह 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 वाह, जिनके नाम मुझे दिख जाते हैं उनके नाम यहां लिख जाते हैं, चाहे ना चाहे बेकार में वो बलि का बकरा बन जाते हैं। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। चलो कुछ नहीं, बहुत ही बेकार शायरी थी, लेकिन चलो नहीं, अभी हम लोग एक चीज समझते हैं यहां पर। ऑलराइट, अभिमन्यु क्या कह रहा है? नहीं नहीं मुझे कुछ बोलना ही नहीं कल के बाद। अच्छा, वाह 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 वाह। चलो जी, अब देखो, अंकित, साक्षी, हिरेन, मुकेश, अनिकेत, ठीक है। अभी तक यहां पर ये जो बातें होती थी कि they are sitting in a line facing north, तो मैं कहता था भाड़ में जाइए नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, ठीक। अब मैं कह रहा हूं चलो थोड़ा सा इनको तवज्जो दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद इनको तवज्जो देने के बाद हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, ये करेंगे, तुझको तवज्जो में क्यों जाने क्या हुआ मुझे, तेरे प्यार में चमक जैसे जुगनू, ठीक है, तो उस टाइप का कुछ करेंगे। तो अभी देखो यहां पर A to H are sitting in a straight line facing north. नहीं नहीं, ये वाला क्वेश्चन नहीं है। I am just taking the example of these 5 people and I am trying to explain you something. If they are facing north, right, if they are facing north, और मैं कह रहा हूं कि फेसेस हमेशा सामने होते हैं, तो मैं मान, मान, मानूंगा क्या, सामने ही नॉर्थ भी होता है, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, ठीक है। मैं हमेशा मान रहा हूं कि इनका फेस सामने की तरफ है और सामने ही नॉर्थ डायरेक्शन भी है, तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। अगर सामने नॉर्थ है तो ये साउथ होगी, ये ईस्ट हो जाएगी और ये आपकी वेस्ट हो जाएगी, राइट। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि Mukesh is to the east of Hiren?
क्या मैं कह सकता हूं Mukesh is to the east of Hiren? Yes ना, क्योंकि हिरेन का फेस नॉर्थ में, ये हिरेन का राइट, ये हिरेन का ईस्ट, ये हिरेन से वेस्ट में, ठीक है। अगर हिरेन का फेस नॉर्थ में है तो ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, तो Mukesh is to the east of Hiren, Mukesh is to the east of Hiren. I hope यहां पर किसी को कोई दिक्कत नहीं है। यस, चलो ठीक है, यहां पर तो किसी को कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती। क्या मैं ये कह सकता हूं कि Sakshi is to the west of Hiren? कह सकता हूं Sakshi is to the west of Hiren? Yes, ये भी कह सकता हूं। Thank you Rishabh. Sakshi is to the west of Hiren, ठीक है, क्योंकि यहां पर हिरेन का फेस अगर ऐसे तो ये हिरेन का वेस्ट, मतलब हिरेन का वेस्ट क्या मतलब ये वेस्ट डायरेक्शन है, तो Sakshi is to the west of Hiren. ये भी कह सकता हूं Ankit is to the west of Hiren, क्योंकि ये पूरी वेस्ट डायरेक्शन है ना। जैसे कल आप लोगों को बताया था कि इमीडिएट लेफ्ट और लेफ्ट में फर्क मतलब होता है, इमीडिएट लेफ्ट मतलब एकदम बराबर में, ठीक है, इमीडिएट लेफ्ट मतलब एकदम बराबर में, और लेफ्ट मतलब वो दूर वाला भी मेरे लेफ्ट में ही है, पास वाला भी मेरे लेफ्ट में ही है, ठीक है। तो अब यहां पर मैं ये भी तो कह सकता हूं Ankit is the is to the west of Hiren, Sakshi is also to the west of Hiren, ठीक है। Aniket is to the east of Ankit, Aniket is to the east of Ankit, क्योंकि ये अंकित का फेस है, यहां पर तो नॉर्थ है तो ये ईस्ट है। Aniket is to the east of Ankit, yes. क्या आपको ये सारी बातें समझ में आ रही हैं? जो भी मैं ईस्ट और वेस्ट या इंडिया इज द बेस्ट, ये सारी चीजें मैं बोल रहा हूं, ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ रही हैं? ठीक है ना, समझ में आने का कुछ है ही नहीं। हिरेन कह रहा है मेरी इतनी सारी सिक्योरिटी, दोनों तरफ दो दो bodyguard. Yes Hiren, you are special child. चलो एनीवे, देखो अब इस चीज को मैं थोड़ा और बताता हूं। ये तो बड़ा सिंपल हो गया कि इनका फेस नॉर्थ की तरफ मैंने कर दिया, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ इसी डायरेक्शन में होता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सपोज क्वेश्चन में लिखा हो कि इनका जो फेस है वो वेस्ट डायरेक्शन में है, सपोज क्वेश्चन में लिखा है कि इनका जो फेस है वो वेस्ट डायरेक्शन में है, तो क्या मैं इनको ऐसे लिखूंगा, एम यू नहीं यू के ई एस एच, जिससे इनका फेस यहां पर वेस्ट डायरेक्शन में हो जाए? नहीं लिख पाऊंगा, it will be practically impossible for me, ठीक है। तो अब इसके लिए मैं क्या करता हूं, बड़ा ही सिंपल सा तरीका है, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। इसके लिए क्या करते हैं, फेस हम हमेशा ऊपर की तरफ ही मानेंगे। जो मैं कल से आप लोगों के सामने बोलता आ रहा हूं कि चाहे कुछ कह दे क्वेश्चन, हम फेस हमेशा ऊपर की तरफ ही मानेंगे। अगर क्वेश्चन कह दे कि दे आर फेसिंग वेस्ट, तो हम मान लेंगे कि ऊपर वेस्ट है, हम मान लेंगे कि ऊपर वेस्ट है। यहां पर डायरेक्शन सेंस टेंस को मिक्स नहीं करना है, ठीक है। ये Seating Arrangements है, यहां पर अलग तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, यहां पर सोचा जाता है, ठीक है। यहां डायरेक्शन सेंस टेस्ट नहीं घुसाना है हम लोगों को, ठीक। तो इनका फेस वेस्ट हम मान लेते हैं ऊपर वेस्ट, अगर ऊपर वेस्ट है तो यहां नीचे ईस्ट होगा, तो यहां पर नॉर्थ होगा, तो यहां पर साउथ होगा, क्योंकि ये क्लॉकवाइज चलता है ना, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, वापस ये, ये क्लॉकवाइज चलता है। Everybody knows this. Direction sense test में हम लोगों ने ऑलरेडी तीन सेशंस कम, तीन सेशंस लगाए, ठीक है, ऑलराइट। तो this is done now, right. अब मुझे बताओ, Mukesh is to the north of Hiren, क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? Mukesh is to the north of Hiren, Aniket is to the north of Hiren, Aniket is to the north of Mukesh, Sakshi is to the south of Mukesh, Ankit is to the south of Sakshi. क्या आपको ये सारी बातें समझ में आ रही है? क्योंकि अब इनका फेस अगर ऐसे है और ये डायरेक्शन वेस्ट है, तो ये डायरेक्शन तो साउथ हो गई ना, ये डायरेक्शन साउथ हो गई। कंपास को देखो आप लोग, तो यहां पर मैं ये कहूंगा ना कि हिरेन जो है वो मुकेश के साउथ में है, वो मुकेश के साउथ में, या तो आप सिंपली बोलोगे मुकेश के लेफ्ट में, लेकिन अगर नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ के पॉइंट ऑफ व्यू से बोला, बोलना पड़ेगा तब तो आप ये बोलोगे ना Hiren is to the south of Mukesh. Yes, क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? ठीक, बहुत बढ़िया। अब अगर मैं ऐसे कर दूं, अगर मैं कहूं कि जो ऊपर डायरेक्शन है ईस्ट नहीं ये वेस्ट है, तो क्या कहोगे? डिंग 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 डिंग। नहीं, ये वेस्ट नहीं ईस्ट है, तो ये क्या हो जाएगा? ये वेस्ट हो जाएगा, ये नॉर्थ हो जाएगा और ये साउथ हो जाएगा। तो अब मैं क्या बोलूंगा, Aniket is to the south of Mukesh, क्योंकि ये मुकेश का अगर फेस है, यहां पर अनिकेत बैठा है, ये ईस्ट डायरेक्शन है, ये साउथ डायरेक्शन है, तो Aniket is to the south of Mukesh. अभी पिछली बार जब इनका फेस वेस्ट में था तो Aniket was on the north of Mukesh, लेकिन अब क्योंकि इनका फेस ईस्ट में आ गया है इसलिए अब Aniket is to the south of Mukesh. Yes, ठीक है। Hiren is to the north of Mukesh, Hiren is to the north of Mukesh. Yes, getting it everyone? Badal Raheja कह रहे हैं डायरेक्शन की क्विज कब लोगे? बादल रहेजा टाइम पे आया करो क्लास में, क्लास के स्टार्टिंग में सब बताया गया है, कब पूरे हफ्ते का शेड्यूल बताया गया है, रिवाइंड करके देख लो, ठीक है। दस पीपल का नहीं आएगा। ये कौन है? रणधीर। रणधीर भाई जो बता रहे हैं पहले उसको तो देख लो, जो बता रहा हूं उसको देख लो, जितना आने वाला होगा वो तो सारा करवाई दूंगा। दो चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं, इतना तो भरोसा रखो भाई पर। पूरा टाइम वैल्यू ऑफ मनी करा दिया, पूरा डायरेक्शन सेंसेस करा दिया, ये भी करा देंगे जितना रेलेवेंट होगा। लेकिन अभी जो ये बता रहा हूं इसको तो देख लो पहले, दस लोगों का, बीस लोगों का, पचास लोगों का सब करा देंगे जितना रेलेवेंट होगा एग्जाम के लिए, ठीक है। पहले इस पे तो ध्यान दे ले। ऑलराइट, आई होप ये वाली चीज आपको समझ में आ रही है। तो if they are facing east, if they are facing east, तो Sakshi is to the north of Hiren. Yes, Sakshi is to the north of Hiren and Ankit is to the north of Mukesh. Ankit is to the north of Sakshi, Ankit is to the north of Hiren, Ankit is to the north of Mukesh, Ankit is to the north of Hiren, uh, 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 Aniket. ठीक है, ये बात आप सबको समझ में आ रही है? यस, जल्दी से बता दीजिए।
जल्दी बताएं सभी लोग, मैं चैट सेक्शन में देख रहा हूं। ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? अगर ये बात आपको समझ में आ गई तब बड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि अगला प्रश्न जो हम लोग करने जा रहे हैं वो ये है 10 स्टूडेंट्स वाला। आ गया जी रणधीर जी, 10 स्टूडेंट्स वाला, ठीक है। लेकिन अब यहां पर है कि दे आर फेसिंग वेस्ट, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन को आप लोग करेंगे होमवर्क में, इस वाले क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करेंगे होमवर्क में, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 18, 19, 20 कुछ इस टाइप के हैं ये, ठीक है। अगर आप लोगों से ये वाला डायग्राम बन पाया तब बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज कल मैं इस क्वेश्चन को कंटिन्यू करूंगा, राइट। ये वाला क्वेश्चन आप लोग करेंगे होमवर्क में। हमारा एकाग्रता बैच स्टार्ट हो चुका है दिसंबर 23 के लिए फ्रॉम 24 ऑफ अप्रैल। ये उस बैच की हाईलाइट्स हैं, ये उस बैच का टाइम टेबल है। और जब भी आप यहां पर unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन लो तो प्लीज यूज माई कोड NISH10 और उसके बाद उसको अप्लाई कर दीजिए, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं, 7 डेज के लिए unacademy आपको दे रहा है unacademy प्लस का ca foundation का subscription for absolutely free. All you have to do is video के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहां पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको सिंपली अपना मोबाइल नंबर डालकर एक्टिवेट फ्री ट्रायल पर क्लिक करना होगा। कोई क्रेडिट कार्ड डिटेल्स, कोई डेबिट कार्ड डिटेल्स, कोई पेमेंट डिटेल्स डालने की आपको जरूरत नहीं है। आप सिर्फ अपना मोबाइल नंबर डाल के एक्टिवेट करेंगे तो वो एक्टिवेट हो जाएगा। I'll see you guys tomorrow. Do subscribe to Unacademy Plus and use my code NISH10 to get maximum possible discount. Thank you so much. Take care. Bye-bye.